बढ़िया सा दिन। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब लोग बढ़िया हैं। आज का टेम्परेचर मैंने यहाँ पे चेक किया तो 12 डिग्रीज़ है, बहुत ठंडा है और मैंने जैकेट नहीं पहनी है आज। एक इंपॉर्टेंट टिप ये है कि जब आप मौसम ठंडा होता है तब आप अगर एक्सर्शन करते हो तो आपकी कैलोरी बर्न जो है वो ज़्यादा होती है, क्योंकि आपकी बॉडी हीट मेंटेन करने के लिए बॉडी जो है वो ज़्यादा कैलोरीज बर्न करती है, तो उसका आपको डबल बेनिफिट मिल सकता है। सूरज उग रहा है। हर दिन मैं कोशिश करता हूँ कि सूरज को उगते हुए या ढलते हुए देखूँ। तो आज ट्वेंटी नाइन्थ डे है हमारे 365 डेज़ के चैलेंज का और सभी जो टास्क हैं वो अच्छे से चल रहे हैं। जो लोग नए हैं उन्हें बता दूं कि मैं हूं doctor jagat और मैं daily vlog करता हूं हेल्थ और फिटनेस के बारे में, self improvement के बारे में और मेरे पैशंस और हॉबीज़ के बारे में। 365 डेज़ के चैलेंज में हम लोग हर दिन एक छोटी छोटी सी पॉजिटिव चेंजेस हमारे लाइफ में ला रहे हैं, बुरी आदतों को कम कर रहे हैं, अच्छी आदतों को बढ़ा रहे हैं, जिसके वजह से हमारी जो लाइफ है वो कल से आज बेटर हो जाए। क्लाउड का जो पैटर्न है वो आप देख सकते हो, बहुत ही इंटरेस्टिंग हुआ है। क्लाउड के जो ये पैटर्न्स होते हैं इसमें मेरी खास इंटरेस्ट है, आर्टिस्ट होने की वजह से काफ़ी इंस्पिरेशन इनसे मिलती है। ये है सुवर्ण विधान सौधा जो आज बहुत ही क्लियरली दिखाई दे रहा है, क्योंकि ज़्यादा ठंडी की वजह से फॉग कम है। और एक और चीज़ आपको क्लियरली दिखाई दे रही है वो है येल्लूर फोर्ट। येल्लूर गांव में ये येल्लूरगढ़ भी बोलते हैं इसको, येल्लूर फोर्ट। यहाँ पे एक दिन जाएंगे, इसकी हिस्ट्री को भी जानेंगे। तो कल की जो वीडियो थी वो 28 डेज़ यानी कि मंथली अपडेट थी और हम कल तिगड़ी डैम गए थे। तो कल हम संडे राइड गए थे, ड्रोन एक्सप्लोरेशन भी की डैम की। कल मैंने मंथली अपडेट भी दिया कि चैनल की growth कैसी हो रही है और मेरी जो हेल्थ है उसमें ये सारे चेंजेस करने के बाद एक महीने में मैं क्या-क्या डिफरेंसेस देख पा रहा हूँ। कुछ चीज़ों को मैं वहाँ पे बता नहीं सका क्योंकि जो वीडियो है वो बहुत लंबी हो जाती थी और मैं चाहता था कि जो इतने सारे कमेंट्स आए हैं उसमें जो भी क्वेश्चंस हैं अगर वो दूसरों को भी वैलिड हैं तो उन क्वेश्चंस को आंसर किया जाए वीडियो के थ्रू। तो आज मंडे है, नया वीक है, लेकिन आज कोई नया टास्क हमको स्टार्ट नहीं करना है। ऑलरेडी जो हमने पिछले हफ्ते इंटेंसिटी जो हमारी एक्सरसाइज की बढ़ाई थी तो उसी को कंटिन्यू करना है। बॉडी को हर चेंज के लिए वक्त लगता है और ओवर एग्जैक्ट नहीं करना है और बॉडी को एडजस्ट करने के लिए थोड़ा टाइम देना है। तो जैसे मैंने कल कहा कि थ्री केजीज़ का मेरा वेट लॉस हो गया है। मेरे हेल्थ में जो बाकी डिफरेंसेस हैं, एनर्जी लेवल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, थकावट महसूस नहीं हो रही है और दिन भर मैं एनर्जेटिक रहता हूँ और काफ़ी एक्साइटमेंट रहती है। मेरी जॉगिंग की जो स्टेमिना है वो थोड़ी बढ़ गई है, यानी कि मैं थोड़ी और डिस्टेंस अभी जॉग कर सकता हूँ। तो आज का जो टॉपिक है वो है Daily routine और आपके दिन का रूटीन फिक्स्ड क्यों होना चाहिए, और मैं आज आपको बताऊंगा कि मेरी टिपिकल Daily routine क्या होती है। अगर आप एक डेली टाइम टेबल या Daily routine फिक्स करते हो तो आपका टाइम वेस्ट नहीं होता है, ऑटोमेटिकली आपको पता होता है कि इस टाइम पे मुझे क्या करना है। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि 5:30 AM जो मैं उठता था उसको मैंने 5 AM कर दिया है और उठते ही मैं फ्रेश हो जाता हूँ। फिर एक ब्लैक कॉफ़ी के साथ मैं थोड़ी पढ़ाई करता हूँ 5:30 टू 6:30 तक। 6:30 को मैं बाहर निकलता हूँ 90 मिनट वर्कआउट के लिए। 6:30 टू 8 o'clock मेरा वर्कआउट होता है। उसके बीच में आधे घंटे का जो वीडियो बनाने का जो प्रोसेस है उसको मैं फॉलो करता हूँ। 8:30 को मैं घर पहुँचता हूँ, कोल्ड शॉवर मैं लेता हूँ। उसके बाद मैं ब्रेकफास्ट और 9 बजे मैं क्लिनिक में रहता हूँ। 9 से 2 बजे मेरा मॉर्निंग सेशन होता है क्लिनिक का, जो भी अपॉइंटमेंट्स है उनको करते हुए। उसके साथ में अगर थोड़ा बहुत फ्री टाइम मिलता है तो वहाँ पे मैं एडिट करता हूँ वीडियोस को। आफ्टरनून का मेरा लंच होता है 2 बजे, 2:30 से थ्री थर्टी फोर ओ क्लॉक तक मैं थोड़ा रेस्ट करता हूँ, पावर नैप लेता हूँ या थोड़ी बहुत नींद आ जाए तो सो जाता हूँ। 4:30 को मैं ग्रीन टी लेके जो वीडियो हमारी फाइव ओ क्लॉक अपलोड होती है उसकी थोड़ी लिंक प्रमोशन वगैरह होती है। उसके बाद में 5 टू 8 मेरा एक क्लिनिक होता है और 8 टू 9:30 मेरा एक और क्लिनिक है, वहाँ पे मैं जाता हूँ। 9:30 को घर पहुँचता हूँ, डिनर करता हूँ, लाइट डिनर होता है मेरा नाइट का। थोड़े बहुत अपडेट्स और कमेंट्स को रेस्पॉन्ड करके 10 बजे मैं मेरा मोबाइल बंद कर देता हूँ और 10:30 और 11 ओ क्लॉक मैं सो जाता हूँ। इस तरह से मेरी seven to seven and half hours की अभी अच्छी नींद आ रही है और मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि डीप स्लीप, लाइट स्लीप और आरईएम स्लीप जो है वो भी अच्छी मेंटेन हो रही है। कोल्ड शॉवर लेने से काफ़ी सारे बेनिफिट्स मुझे आए हैं। इस ठंडी के मौसम में भी जो ड्राई स्किन की प्रॉब्लम है वो मुझे बहुत ज़्यादा होती थी, थोड़ी बहुत डैंड्रफ की भी दिक्कत थी। तो मैंने ये ऑब्जर्व किया है इस महीने में कि डैंड्रफ काफ़ी कम है, हेयर फॉल बिल्कुल नहीं है और स्किन जो है उसकी इचिंग हो या फिर ड्राइनेस हो वो काफ़ी कम हो जाते हैं आप अगर वर्कआउट के बाद ठंडा पानी नहाते हो तो। और वर्कआउट की जो थकावट है वो भी ज़्यादा मुझे महसूस नहीं हो रही है कोल्ड शॉवर लेने की वजह से।
मेरी जो वर्क स्पेस में जो मेरी एनर्जी है वो भी काफ़ी बढ़ गई है। जो काफ़ी सारे पेंडिंग काम थे या रिपेयर्स थे या रिनोवेशन थे वो सारे मैंने इस महीने में कंप्लीट कर दिए हैं। नई नई चीज़ें जो मैं इम्प्लीमेंट करना चाहता था और काफ़ी चीज़ें जो पेंडिंग थी वो सारे जल्दी जल्दी से इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। तो ये सब जो मैंने बताया तो वो वीक डेज़ का आ, मेरा रूटीन है और संडे का जो मेरा रूटीन है वो फिक्स नहीं होता। जो वेकअप टाइम है वो पाँच बजे ही होता है और जो सोने का टाइम है वो ग्यारह बजे ही होता है। इस बीच में जो मेरी क्लिनिक तो छुट्टी रहती है तो मैं उस दिन यूजुअली मैं पसंद करता हूँ कि मैं जितना भी मेरे सराउंडिंग्स है उसको क्लीन करूँ, या वो कंपाउंड हो या फिर घर का बेडरूम हो, घर हो, तो इसको जितनी मैं क्लीन कर सकता हूँ। क्लीनिंग में मैं एक दो घंटे का टाइम स्पेंड करता हूँ, चाहे वो व्हीकल्स हों, इनको क्लीन करने में। संडे को मैं कोशिश करता हूँ कि काफ़ी रिलैक्स रहूँ, छोटी सी राइड लेनी है या फिर कुछ मेरे पैशंस के बारे में या आर्ट के बारे में मुझे कुछ करना है तो मैं संडे को वो चीज़ करता हूँ। फैमिली टाइम भी मुझे काफ़ी मिलता है संडे को। मैं कोशिश करता हूँ कि ज़्यादातर मैं घर पे रहूँ और शाम को मैं दोस्तों से मिलता हूँ, सोशलाइज करता हूँ, ताकि मेरी जो Social Health है वो काफ़ी अच्छी बनी रहे। संडे के एटलीस्ट दो मील्स मेरे बाहर होते हैं, आइदर ब्रेकफास्ट, अगर मैं राइड जाता हूँ तो ब्रेकफास्ट और लंच मेरा बाहर होता है, और अगर मैं शाम को दोस्तों के साथ एक दिन चला जाऊँ तो वहाँ पे मेरा डिनर जो है वहाँ पे हो जाता है। तो मैं वहाँ पे भी कोशिश करता हूँ कि हेल्दी फूड इंटेक करूँ। मेरी लाइफ में चीट डे का कोई कंसेप्ट नहीं है। संडे का जो मेरा क्लीनिंग है, अगर मैं राइड पे जाता हूँ या दोस्तों के साथ जाता हूँ, कहीं पे भी जाता हूँ, ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट 90 मिनट्स का मेरा वर्कआउट उसमें हो ही जाता है। इस झील के बगल में जो छोटा सा मंदिर और भीम के जो फुटस्टेप का जो छोटा सा मंदिर है वो मैंने एक वीडियो में आपको दिखाया था। आज मैं ज़रा इसके आगे जो है उसको एक्सप्लोर करता हूँ। तो अब चलते हैं, कुछ कमेंट्स काफ़ी लोगों ने किए हैं कि आपने जो केमिकल्स और पेस्टिसाइड्स के बारे में बताया और प्रोसेस्ड फूड्स, पैकेज फूड्स के जो आ, ये बताए, तो आजकल समझ में नहीं आता है कि क्या खाएं। तो आ, इतना कंफ्यूजिंग तो नहीं है। आप नेचुरल फूड्स और मिनिमली प्रोसेस्ड फूड, यानी कि घर में बनी हुई चीज़ें या फिर नेचुरल चीज़ें जो फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, इनको प्रॉपर क्लीनिंग कैसे करना है ये मैंने बताया है। वाइट विनेगर कैसे यूज़ करना है, प्रॉपर क्लीनिंग कैसे करना है, कौन सी सब्जी और फलों को आपको अवॉइड करना है, टोटली अवॉइड ही करना है, तो वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। उसको सिंपली आप फॉलो करोगे। ज़रूरी नहीं है कि हंड्रेड परसेंट आपका एडहियरेंस हो। आपका जो भी फूड चॉइस है, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो भी उसके जो कंजम्पशन है उसको मिनिमल रखिए। एनिमल सोर्स फूड्स हमारे लिए अच्छे नहीं होते और मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स में क्या प्रॉब्लम होती है तो वो मैंने आपको बताया है। तो आपका जो फोकस होना चाहिए वो नेचुरल वीगन फूड्स पे होना चाहिए और आपकी जो भी दूसरी चॉइसेस हैं उसको जितना मिनिमल हो सके उतना मिनिमल रखेंगे तो आपकी हेल्थ जो है वो बहुत अच्छी रहेगी।
कल की वीडियो मैंने एक और चीज़ नहीं बताई, वो है कि मेरी बीएमआई जो 28 थी वो अभी 27 है। आपकी नॉर्मल बीएमआई 18 टू 25 होनी चाहिए, तो वो धीरे धीरे ड्रॉप हो रहा है। जो मेरी बायोलॉजिकल एज थी शुरुआत में वो थी 42.5, यानी कि एक साल मेरे एक्चुअल एज से मेरी बायोलॉजिकल एज बड़ी थी। और कल मैंने जो चेक किया तो उसमें वो 40 है, यानी कि डेढ़ साल में अपने खुद के जो एक्चुअल एज है उससे मेरी बायोलॉजिकल एज और मेरी फिटनेस जो है 40 इयर्स की है। आपकी बीएमआई चेक करने के लिए आप बीएमआई चार्ट आप गूगल में सर्च कीजिए, आपको एक इमेज मिल जाएगा, उसमें आप अपनी बीएमआई चेक कर सकते हैं। आपकी हाइट और वेट आपको पता होनी चाहिए। आपकी बायोलॉजिकल एज पता करने के लिए आपको शेयर केयर ऐप आपको डाउनलोड करना है। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, आपको रजिस्टर करना है आपके email से, और आपको रेगुलर बेसिस हर तीन महीने में आपको अगर चेक करेंगे कुछ चेंजेस करके आपके लाइफस्टाइल में, तो आपका बायोलॉजिकल एज जो है वो कम कर सकते हैं। काफ़ी सारे कमेंट्स ड्रोन के बारे में आई थी, ड्रोन वीडियो के बारे में आई थी, तो मैं मैंने सोचा कि वीडियो में ही उसको क्लियर किया जाए। जो मैं ड्रोन यूज़ करता हूँ वो है mini two fly more combo. Fly more combo का मतलब होता है उसके साथ में एक्स्ट्रा बैटरीज भी आपको मिलती हैं, तो आपका जो टोटल फ्लाइट टाइम है वो ज़्यादा हो जाता है। तीन बैटरी हैं तो तीनों बैटरी मिला के 90 मिनट्स का जो है टोटल फ्लाइट टाइम है। उसकी जो रेंज है वो 10 किलोमीटर से, यानी कंट्रोलर से उसकी जो रेंज होती है वो 10 किलोमीटर तक होती है। ड्रोन जो है किसी वाईफाई या इस पे नहीं चलता है, वो जीपीएस सैटेलाइट्स होते हैं, उसके जीपीएस सैटेलाइट्स के थ्रू कनेक्ट होता है। जो एरियाज होती हैं, सेंसिटिव एरियाज होती हैं, एयरपोर्ट होता है या जो डिफेंस एरियाज होते हैं, उसमें आपकी जो जीपीएस लोकेशन है वो डिटेक्ट नहीं होती है और आप उसको फ्लाई नहीं कर सकते हो। ड्रोन का जो है ऐप होता है मोबाइल में और उसको कंट्रोलर से मोबाइल को कनेक्ट करना होता है और इसके थ्रू हम लोग उसको कंट्रोल करते हैं। इसकी जो टॉप स्पीड है वो 80 किलोमीटर पर आवर है। इसमें काफ़ी सारे मोड्स है, यानी सिनेमैटिक मोड है, नॉर्मल मोड है और स्पोर्ट्स मोड है। इसकी कैमरा जो है वो 4K है और वो बहुत ही कैपेबल है। ड्रोन के काफ़ी सारे क्लासिफिकेशन होते हैं, उनके वेट के हिसाब से 250 ग्राम्स के अगर नीचे है तो उसको नैनो ड्रोन माना जाता है और उसके लिए कोई लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है। 250 ग्राम्स के ऊपर जो होते हैं तो उनको लाइसेंस की ज़रूरत होती है। प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स हो या फिर किसी और पर्पस के लिए, सर्वे के लिए, लैंड सर्वे के लिए ड्रोन्स को यूज़ किया जाता है। काफ़ी सारे एग्रीकल्चरल ड्रोन्स होते हैं जो आपके केमिकल्स और पेस्टिसाइड्स को स्प्रे कर सकते हैं, ऐसे भी ड्रोन्स हैं। डिफेंस के लिए काफ़ी ड्रोन्स को यूज़ किया जाता है, वेपन्स कैरी करने के लिए या सर्वे रिकनाइसेंस के लिए। आजकल डिलीवरी ड्रोन्स भी हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या आपका जोमेटो, स्विगी है, वो लोग भी इसके ऊपर टेस्टिंग और काम कर रहे हैं। तो 250 ग्राम्स के अंदर जो ड्रोन होते हैं, मिनी ड्रोन्स जो होते हैं, उसको लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बेनिफिट ये है आप एक मिनी ड्रोन को किसी भी फ्लाइट में कैरी कर सकते हो, उसके लिए सेपरेट परमिशन या उसको लगेज में रखना, बैटरी निकालना, ये सारी चीज़ें आपको करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप जिस भी फ्लाइट में आप जा रहे हो तो उनके जो ड्रोन रिलेटेड रूल्स और रेगुलेशन है उसको ठीक से पढ़ के आपको जाना चाहिए। ड्रोन एक टॉय नहीं है, ये खेलने की चीज़ नहीं है, तो बच्चों से इसको दूर रखना चाहिए क्योंकि इसकी जो रोटर स्पीड है तो वो बहुत ज़्यादा होती है और उससे उनको इंजरी होने के काफ़ी चांसेस होते हैं। ड्रोन एक प्रॉपर हॉबी होता है, इसके काफ़ी सारे कम्युनिटीज़ भी हैं। कुछ लोग डीआईवाई कस्टम ड्रोन्स बनाते हैं और काफ़ी सारे ड्रोन रेसिंग्स भी होती हैं, काफ़ी सारे इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स भी होती हैं रेसिंग ड्रोन और एफपीवी ड्रोन्स की। अच्छे स्पेसिफिकेशंस के और 4K cinematic drones जो हैं वो काफ़ी महंगे आते हैं। Actual real drones, toy drones को छोड़ के एक्चुअल रियल जो सिनेमेटोग्राफी में यूज़ होते हैं या फिर अच्छे ड्रोन्स जो होते हैं, हॉबी ड्रोन्स जो होते हैं, वो काफ़ी महंगे आते हैं। यूजुअली 80-90 थाउजेंड के आगे जो इनकी है वो प्राइसिंग स्टार्ट होती है और इसकी कोई लिमिट नहीं है। एक और चीज़ जो है, आपको लोगों की प्राइवेसी और प्राइवेट प्रॉपर्टी का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आप इसको सेंसिटिव एरियाज में या दूसरों के प्राइवेसी में आप इंट्रूड करोगे तो आपके ऊपर लीगल एक्शन भी हो सकता है, आपका ड्रोन कॉन्फिस्केट भी हो सकता है। तो अगर आप ये हॉबी टेकअप करना चाहते हो तो इन सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, कॉस्ट का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा और आपको ये चीज़ बहुत रिस्पॉन्सिबली करनी है। तो काफ़ी दूर मैं आया हूँ, मुझे लगता है कि फाइव एंड हाफ सिक्स किलोमीटर्स ये होगा मेरे घर से। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। कुछ कमेंट्स के बारे में, कुछ क्वेश्चंस के बारे में, कुछ क्वेरीज के बारे में हमने डिस्कस किया है। तो एज़ यूजुअल जाने से पहले एक शायरी या कहावत आपको इंस्पायर करने के लिए, ज़िंदगी में अगर कुछ पाना है तो तरीके बदलो, इरादे नहीं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। आपके क्वेश्चंस, व्यूज़ और क्वेरीज को कमेंट कीजिए। मिलते हैं कल शाम पाँच बजे एक बढ़िया सी जगह और बढ़िया सी वीडियो के साथ। अलविदा।